चुले आगे बड़े के एक और बड़ी खबर आपको पता दे मनिपूर मुद्धे पर दोनों सदनों में गतिरोध जारी है हंगामे की वजह से दोनों सदनों की कारवाही सखित करती गई है दो बजे तक के लिए दोनों सदनों की कारवाही को सखित किया गया काले कपडे में संसद पहुँचे विपकशी दल के संसद एक विपकश के जो नेता है, वो आज काले कपडे पहन के पहुँचे थे इसे विपकश का ब्लैक आउट भी कहा जा रहा था क्योंकि जब लगतार मनिपूर मामला जो है उस पर विपक्षी पार्टियां प्रधानमंत्री नरेंद्र वमोदी से जवाब मांग रही है वो चाहते हैं कि सदन में आका प्रधानमंत्री मानिपूर के मुद्धे पर अपनी बात रखी हाला कि ऐसा नहीं हो रहा है जिसकी वजह से विपक्ष लगतार हंगामा कर रहा है ऐसे में जैसे ही सदन की कारवाही शुरू होती है चाहे वो लोकसभा हो चाहे राजेसभा हंगामा जो है विपक्ष का वो लगतार देखने को मिलता है मौनसून सातर चल रहा है और ऐसे में हं पहले कपड़े में संसद पहुंचे थे विपक्षी दलों के निता, विरोध का येक और तरीका विपक्ष की ओर से, अज सदन में देखने को मिला, फिलाल दो बज़े तक के लिए दोनों सदनों की जो कारेवाही है उसे स्थागित कर दिया गया है, संसद में सरकार और विपक विपक्ष का लगातार आमना सामना और ऐसे में विपक्ष पूरी तरह से सरकार पर हमलावर है, मनिपूर मुद्दे खो लेकर लगातार हंगामा जो है वो देखने को मिल रहा है, हंगामे की वज़ा से लगातार हम देखने हैं कि सदन की कारवाही जो है वो स्थगित हो रही है तो देखें सदन में हमने देखा आज विपक्ष का ब्लैक आउट दरसल मनीपूर मुद्दे को लेकर विपक्ष लगातार चर्चा की मांग कर रहा है तो इंडिया का ब्लैक आउट, इंडिया यानी INDIA जो विपक्षी दालों ने अपना गठबंदन किया है, उसका नाम INDIA रखा, उसका ब्लैक आउट आज किस तरह से देखने को मिला, मनिपोर मुद्दे को लेकर विपक्ष अड़ा हुआ है, सदन में पियमूदी के बयान पर व विपक्ष प्रदर्शन लगतार कर रहा है, सदन में आज काले कपड़े पहन कर विपक्षी सांसद जो थे वो पहुंचे थे, कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी के जो सांसद है उन्होंने विहप जारी किया है, दरसल लगतार चर्चा की मांग की जा रही है, प्रधान मंत विपक्षी के जो सांसद हैं उन्होंने विही जारी किया था